Hello friends, welcome to this channel. मैं आपकी दोस्त हिमांशी। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ एंड फिट होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vitamin D क्या होता है, Vitamin D से हमें क्या Benefits मिलते हैं, उसकी कमी के कारण हमें किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है और कुछ आसान तरीके जिनसे हम अपने शरीर में Vitamin D की कमी को दूर कर सकते हैं। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सही और पूरी जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। Sun ultimate source of energy है। सूर्य और पानी के कारण ही इस धरती पे जीवन संभव हो पाया है। Vitamin D, जिसे सनशाइन विटामिन कहते हैं, ये सूर्य के किरणों के फलस्वरूप हमारे शरीर में बनता है। Vitamin D हमारी बॉडी के लिए, हमारी बोन्स के लिए, हमारी स्किन, टीथ सबके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है। आप लोग सोच रहे होंगे इंडिया में तो पूरे साल ही सनलाइट मिलती है, पूरे साल हमें सूर्य की ऊर्जा मिलती है, फिर हमें Vitamin D की कैसे कमी हो सकती है? पर आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि 70 से 90% जो इंडियंस हैं उनमें Vitamin D की कमी पाई जाती है। Vitamin D की कमी होने के बहुत सारे कारण हैं। चलिए जानते हैं हम क्या रीजंस हैं Vitamin D की कमी होने के।
Vitamin D की कमी का एक रीज़न ये है कि हमारा सनलाइट में जो एक्सपोज़र है वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड होना। जैसे कि शुरुआती चर्चा में हमने जाना कि Vitamin D हमारे शरीर में बनता है सूर्य के किरणों के फलस्वरूप, लेकिन अगर हम सनलाइट में एक्सपोज ही नहीं होंगे, धूप में बाहर ही नहीं निकलेंगे, तो हमारा शरीर एक्सपोज नहीं होगा और Vitamin D वो नहीं बना पाएगा। कई लोग अपने जॉब के कारण धूप जब होती है तब बाहर नहीं निकल पाते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा अपने सर को ढक के और बहुत ज़्यादा लंबे कपड़े पहनते हैं, जिसके कारण उन लोगों में भी Vitamin D की कमी पाई जाती है। Vitamin D की कमी का एक कारण ये भी है कि जो हमारी किडनी है वो कन्वर्ट नहीं कर पा रही Vitamin D को उसके एक्टिव फॉर्म में। ये समस्या ज़्यादातर 50 प्लस एज ग्रुप के लोगों में पाई जाती है, क्योंकि समय के साथ किडनी का जो फंक्शन है वो भी रिड्यूस हो जाता है और जो शरीर की क्षमता है कि वो सनलाइट की हेल्प से Vitamin D को बना सके वो भी समय के साथ, एज के साथ जो है वो रिड्यूस हो जाती है। Vitamin D की कमी का एक कारण डार्क स्किन का होना भी है। डार्क स्किन में मेलेनिन पिगमेंट पाया जाता है। ये पिगमेंट हमारे शरीर की क्षमता को कम कर देता है कि वो सनलाइट के एक्सपोजर में हमारा शरीर Vitamin D बना पाए। अगर आपको कोई गैस्ट्रो इंटेस्टिनल प्रॉब्लम्स हैं, कोई गट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, तो ये अफेक्ट करता है हमारे इंटेस्टाइन की एबिलिटी को। हमारा इंटेस्टाइन जो फूड के ज़रिए हमें Vitamin D मिलता है उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाता और इस कारण भी हमारे शरीर में Vitamin D की कमी हो जाती है।
Vitamin D की कमी का एक कारण ये भी है जो लोग स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर Vitamin D के जो सोर्सेज हैं वो एनिमल बेस्ड हैं, जैसे कि fish, egg yolk, fish oil, liver. इसलिए और जो लोग प्योर वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं और सनलाइट में भी एक्सपोजर उनका लिमिटेड है, उन लोगों में भी Vitamin D की कमी पाई जाती है।
चलिए अब हम जानते हैं Vitamin D की कमी के कारण हमारे शरीर में क्या-क्या समस्याएं पैदा होती हैं।
Vitamin D का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल ये है कि वो हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखता है। इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होने की वजह से हमारा शरीर लड़ पाता है भारी वायरसेस से, बैक्टीरिया से, भारी बीमारियों से हम कम बीमार पड़ते हैं। अगर आप बार-बार बीमार पड़ते हो, स्पेशली आपको कोल्ड एंड फ्लू बार-बार होता रहता है, तो Vitamin D की कमी होना शरीर में ये इसका एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है। Bone and back pain. Vitamin D जो है वो हमारे शरीर की क्षमता को बढ़ाता है कि वो एब्जॉर्ब कर सके कैल्शियम को। कैल्शियम हमारे बोन्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसलिए अगर आपको जोड़ों का दर्द या लोअर बैक पेन की समस्या है तो ये लक्षण हो सकता है कि आपके शरीर में Vitamin D की कमी है। फीलिंग डिप्रेस, अगर आप काफ़ी समय से डिप्रेस महसूस कर रहे हैं और हमेशा उदास रहते हैं तो ये भी एक साइन हो सकता है कि आपके शरीर में Vitamin D की कमी हो। स्लो हीलिंग, जैसे सर्जरी के बाद रिकवरी स्लो होना या आपको कोई इंजरी हुई हो और उसकी हीलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो रही हो, तो ये भी एक साइन हो सकता है कि आपके शरीर में Vitamin D की मात्रा कम है। शरीर में बोन डेंसिटी का कम होना भी एक साइन हो सकता है कि आपके शरीर में Vitamin D का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम है। हेयर लॉस के कई रीजंस हैं, जैसे स्ट्रेस और हमारे खान पान में न्यूट्रिएंट्स की कमी होना। हेयर लॉस साइन हो सकता है हमारे शरीर में Vitamin D की कमी होने का भी। Vitamin D की कमी के कारण भी हेयर लॉस हो सकता है।
चलिए जानते हैं कुछ आसान से तरीके जिनसे हम आसानी से अपने शरीर में Vitamin D की कमी को दूर कर सकते हैं।
पहला तरीका है सनबेदिंग। सनबेदिंग में आप 10 से 15 मिनट के लिए मिनिमम रोज़ सनलाइट में एक्सपोज होइए। इस टाइम पे आप कोई एक्टिविटी कर सकते हैं, आप बुक रीडिंग कर सकते हैं या आप अपनी बॉडी की ऑयल मसाज कर सकते हैं। ऑयल मसाज से आपके शरीर में जो बाहरी सतह पे टॉक्सिन्स और डेड सेल्स इकट्ठे हो जाते हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। साथ ही आपकी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी। सनबेदिंग करते टाइम पे आप कोई भी सनस्क्रीन ना लगाएं और सनबेदिंग आप हो सके तो मॉर्निंग में करें। उस टाइम पे धूप इतनी तेज़ नहीं होती और हमारी स्किन के लिए भी वो हार्मफुल नहीं होती।
दूसरा तरीका है दोस्तों सनचार्ज्ड वाटर। सनचार्ज्ड वाटर बनाने के लिए आप किसी ग्लास की बॉटल या किसी ग्लास के कंटेनर में पीने के पानी को धूप में कम से कम पाँच से आठ घंटे के लिए रख दीजिए। इस पानी को आप अगले 24 घंटे तक यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, जो हमारे घर में सप्लाई का पानी आता है वो काफ़ी लंबे समय तक प्लास्टिक के टैंक्स या पाइप में स्टोर रहता है, जिसकी वजह से पानी अपनी लाइफ लूज़ कर देता है और वो डेड वाटर बन जाता है। जब हम इस पानी को सनलाइट में रखते हैं तो सनलाइट की मदद से पानी में मॉलिक्यूलर चेंजेस होते हैं और पानी को वो डेड वाटर से लिविंग वाटर बना देता है। जब हम इस पानी को कंज्यूम करते हैं तो यह हमें Vitamin D प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ ये हमारे शरीर में एनर्जी प्रोवाइड करता है, हमारी इंटरनल जो सेल और टिश्यू की डैमेज होती है उसे भी हील करता है। ये पानी नेचुरल एंटीसेप्टिक का काम करता है, हमारे शरीर में जो बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शंस होते हैं उनको भी दूर करता है। ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, आप इसे अपनी स्किन पे रब कर सकते हैं।
उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए काफी यूजफुल होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो के साथ। आप तब तक सेफ रहिए, फिट रहिए।